नमस्कार दोस्तों, Aghor Sadhana में आप सबका स्वागत है। तो कई लोगों के मुझे मैसेज आते हैं, गुरुजी मेरे दुकान में पहले तो ग्राहक बहुत आते थे, लेकिन अब ग्राहक नहीं आते, और जो हमारे दुकान की जो इनकम है वो भी बिल्कुल कम हो गई है और धीरे-धीरे कम होती जा रही है। तो हमें कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे हमारी दुकान में ग्राहक आए और हमारी उन्नति हो। तो आज मैं आपको इसी के बारे कुछ टिप्स देने वाला हूं। जो लोग भी इन टिप्स को अपनाएंगे वो लोग हमेशा दुकान के तरक्की ही करेंगे, कभी उनको किसी चीज़ की नुकसान नहीं होगा, किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होगी, हमेशा उनकी दुकान दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति करेगी। और जो भी लोग मेरे पास आते हैं पर्सनल मिलने, तो मैं उनको यही सारी चीज़ें उनकी शॉप को देख के मैं हमेशा उनको बताता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो घर चलाने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है और इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए लोग दुकान चलाते हैं। दुकान खरीदने बनाने के लिए लाखों रुपए लग जाते हैं। हर क्षेत्र में कई दुकानें होती हैं, चाहे वो छोटी सी गली हो या फिर बड़ा सा बाजार, दुकानें हर कहीं होती हैं। हर दुकानदार दुकान में प्रवेश करने के बाद दुकान की सफाई करता है, फिर भगवान के आगे दिया और अगरबत्ती लगाता है और फिर अपने काम में लग जाता है। वास्तु के हिसाब से अगर दुकानदार अपने रोज के कामों में और कुछ दुकान में परिवर्तन लाए और रोज उसका पालन करे तो वो अपनी आय को धीरे-धीरे बढ़ता हुआ पाएगा। दुकान में समृद्धि के लिए दुकान का वास्तुशास्त्र एकदम सही होना चाहिए। तो आज मैं आपको बता रहा हूं दुकान व शोरूम का वास्तुशास्त्र कि आप ये उपाय करके कैसे अपने दुकान की वृद्धि कर सकते हैं। वास्तु के अनुसार जिन दुकानों का मुंह पूरब की ओर होता है वो सबसे ज्यादा लाभदायक होती हैं। ऐसी दुकानों की आय काफी अच्छी होती है और उनके धन धान्य की वृद्धि होती है। जो दुकानें दक्षिण दिशा में होती हैं वो वास्तु के लिहाज से अच्छी नहीं मानी जाती। पर अगर इस तरह की दुकान के मालिक का भाग्य बहुत उज्जवल है तो इस दुकान में भी काफी लाभ कमा सकते हैं। वास्तु के अनुसार दुकानदार का या उस दुकान में काम कर रहे सेल्समैन जब भी ऑफिस में काम करे उनका मुंह पूर्व या उत्तर दिशा में होना चाहिए। ये मैं आपको काउंटर की दिशा बता रहा हूं। उनका मुंह उत्तर या पूर्व की दिशा में होना चाहिए। दुकानदार का मुंह काउंटर में बैठते समय पश्चिम या दक्षिण की तरफ होता है तो ये शुभ नहीं होता, ये उनके लिए काफी परेशानियां लेके आता है। अगर आपकी दुकान किसी बड़े बाजार में है तो आपके सामने भी कई दुकानें हैं, तो दिशा दक्षिण होने पर भी वास्तु के हिसाब से आपके लिए शुभ होगी। अब आता है दुकान का आकार।
जिन दुकानों का आकार आगे से बड़ा और पीछे से छोटा होता है वो वास्तु के हिसाब से अच्छी मानी जाती है। ठीक इसके विपरीत अगर आगे से छोटी और पीछे से बड़ी होती है तो इसे अच्छा नहीं माना जाता। अगर दुकान सभी दिशाओं में बराबर चौड़ी है या आयताकार है या वर्गाकार है तो इन दुकानों का आकार शुभ माना जाता है। ऐसी दुकानों में कमाई में बरकत होती है। दुकान के लिए वास्तु टिप्स। दुकान के वास्तुशास्त्र के अनुसार दुकान का कचरा कभी भी किसी और दुकान के सामने नहीं डालना चाहिए। ऐसा करने से खुद की दुकान में बरकत में कमी होती है। दुकान के पास के चौराहे पर कचरा कभी ना डालें। ऐसा करने से उस हिस्से के सभी दुकानों की कमाई पर असर पड़ता है। जब आप अपनी दुकान में बैठते हैं तब आपका मुंह हमेशा उत्तर की तरफ होना चाहिए और आप पूर्व की ओर बैठे होने चाहिए। दुकान में ग्राहक बढ़ाने के उपाय। ऐसा माना जाता है अगर आप चाहते हैं दुकान में बरकत हो और वो अच्छी चले तो दुकान में साफ सफाई रखें और उसका फर्श साफ रखें। जहां पर आपका काउंटर हो उसके उत्तर पूर्व दिशा में माता लक्ष्मी और श्री गणेश जी की प्रतिमाएं होनी चाहिए। आपकी दुकान की दीवार पर शुभ लाभ और स्वस्तिक के चिन्ह जरूर होने चाहिए। दुकान का कैश काउंटर उत्तर दिशा की तरफ रखिए और कभी इसे खाली ना रहने दें। दुकान में रोज अपने इष्ट देव या जिन भी देव देवताओं को आप पूजते हो और मानते हैं उनका ध्यान सुबह शाम जरूर करें। ठीक है। रोज दुकान में स्थापित देवताओं के आगे अगरबत्ती या दिया जरूर लगाएं। अगर आपकी दुकान के आगे कोई खंबा या पेड़ है तो यह वास्तु की नजर में शुभ नहीं है। ऐसा माना जाता है अगर आप चाहते हैं दुकान में बरकत हो और वो अच्छी चले तो दुकान में साफ सफाई रखें और उसका फर्श भी आपको साफ रखना है। ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब मैं आपको एक चीज और बता रहा हूं बहुत जरूरी कि दुकान में जो रंग होता है वो किस तरह का होना चाहिए। अगर आपकी दुकान नॉर्थ ईस्ट दिशा में है तो हल्का नीला, हल्का ग्रे, भूरा और हरा रंग आप इस्तेमाल करें। आप चाहे तो एक सामान्य रंग हो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी दुकान साउथ ईस्ट दिशा में है तो आप लाल, पिंक, ऑरेंज, वॉयलेट कलर के शेड्स इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी दुकान नॉर्थ वेस्ट दिशा में है, सिल्वर, वाइट और मेटेलिक कोर्स के लाइट शेड्स इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे उपाय कि अपनी दुकान को चलाने के।
और एक आने वाली वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि अगर किसी की दुकान को बांध दिया जाता है तो उस दुकान को कैसे खोला जाए, कि आप खुद किस तरह से उस दुकान को खोल सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि ताकि दूसरे लोगों का भी भला हो, और मेरे चैनल Aghor Sadhana को सब्सक्राइब कीजिएगा। और जो भी लोग बात करना चाहते हैं मैसेज के थ्रू, अगर आपको हमसे बात करनी है तो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ मैसेज के थ्रू बात होती है। अगर आपको मुझे वॉइस कॉल करनी है या वीडियो कॉल पे मुझसे कुछ सजेशन चाहिए आपको, तो Callme4 App की आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो धन्यवाद आप।